Hi twelfties, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस क्लास में हम लोग एक और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे अपने cbse sample paper का 2022-21 का। कौन सा क्वेश्चन होने वाला है ये? कंज्यूम्ड मटेरियल का जो क्वेश्चन नंबर 14 है, 3 मार्क्स का आया गाइस, वो आज हम सॉल्व करने वाले हैं। इसके ऊपर ऑलरेडी लाइव क्लास हो चुकी है और ये क्वेश्चन मैंने बताया ना आपको कि कंज्यूम मटेरियल के सारे कंसेप्ट को लेके आया है, यानी कि आपको कंज्यूम मटेरियल की अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करनी है गाइस, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे कंसेप्ट है क्वेश्चन में। सो एक बार सीखते हैं, देखते हैं कि कैसा क्वेश्चन आया है हमारे cbse sample paper में। सो स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले स्टॉक हमें दे रखा है, ओपनिंग स्टॉक कितना दे रखा है, 60,000 का। हमने अमाउंट पे किया है during the year 3 lakh rupees. Creditors हमारे ओपनिंग और क्लोजिंग के दे रखे हैं। इसके अलावा हमने कुछ अपना स्टेशनरी का सामान, ये स्टॉक किस चीज़ का है, स्टॉक है गाइस आपका ये स्पोर्ट्स मटेरियल का। लाइक मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा है क्योंकि बोर्ड में जगह की थोड़ी सी वो थी, इशू था। सो स्टॉक जो है गाइस ये स्पोर्ट्स मटेरियल का है। क्वेश्चन आपको गाइस आपको किसी भी साइट पर अवेलेबल मिल जाएगा, सीबीएसई की साइट पर भी है, अदर साइट्स पर भी अवेलेबल है। अदरवाइज इसकी पिक मैं डिस्क्रिप्शन में अपलोड कर दूंगी, ठीक है, तो आप वहाँ से भी देख सकते हो। जो ये स्टॉक है guys, stock of sports material है 60,000 का और अमाउंट हमने ड्यूरिंग द ईयर कितना पे किया अपने क्रेडिटर को, 3 लाख रुपीस। और इसके अलावा हमारे पास ओपनिंग क्रेडिटर है, क्लोजिंग क्रेडिटर है एंड हमने कुछ अपना स्पोर्ट्स मटेरियल का सामान बेचा भी है जिसकी कॉस्ट एक्चुअल में 35,000 थी, जिसे हम बुक वैल्यू कहते हैं, लेकिन हमने 15,000 में बेचा है नुकसान में। और इसके अलावा हमें कैश परचेज दे रखी है और उन्होंने बोला कि stock at the end is 0, यानी कि क्लोजिंग स्टॉक आपके पास कुछ भी नहीं है। अब इन्होंने बोला है calculate the amount to be charge to income and expenditure account for sports material consumed. तो आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर में कितना अमाउंट स्पोर्ट्स मटेरियल कंज्यूम में दिखाएंगे। तो गाइस सबसे पहले तो हमें परचेजेस गिवन नहीं है, कौन सी वाली क्रेडिट, कैश परचेज गिवन है, क्रेडिट नहीं गिवन, तो क्रेडिटर अकाउंट बनाएंगे जिसका फॉर्मेट ऑलरेडी बना लिया है। तो कैसे करते हैं इसको, बहुत इजी था ना। By balance BD to balance CD ये लिखेंगे। बाय बैलेंस बीडी कितना है, 1 लाख रुपीस है, और टू बैलेंस सीडी कितना है, 80,000, ठीक है। इसके बाद आपने जितने की पेमेंट करी, किस हेड से जाती है पेमेंट, टू बैंक अकाउंट से, और हमने कितने की पेमेंट करी है, 3 लाख रुपीस की।
थ्री लाख रुपीज़ की पेमेंट करी तो इधर का टोटल आ गया थ्री लाख एटी थाउजेंड। ठीक है, अगर इसमें एडवांस भी होता तो एडवांस का बीडी इधर से होता, सीडी इधर से होता। ठीक है, ये चीज़ मैंने लास्ट क्लास में भी गाइस आपको समझाई थी। अब जो ये हमारा निकला है ये हमारे स्टॉक ऑफ मटेरियल अकाउंट से क्या निकला है, ये क्रेडिट परचेज। ठीक है, और कितने की आई है, थ्री एटी में से वन लाख गया, टू लाख एटी थाउजेंड की। इजी था। क्रेडिटर अकाउंट बनाना कितना इजी है ना, नॉर्मली बन जाता है। बीडी इस तरफ करते हैं, सीडी इस तरफ करते हैं। क्रेडिटर अकाउंट का हमेशा बीडी किस तरफ होगा, क्रेडिट साइड से। क्यों होता है? क्योंकि ये हमारी लाइबिलिटी है और लाइबिलिटी का बीडी क्रेडिट साइड से होता है, because liability is always credited. ठीक है, अब हमारा ये लेजर बन गया क्रेडिटर का और हमें अपनी क्रेडिट परचेज भी पता चल गई। अब हमें पता है हमारा कंज्यूम्ड मटेरियल किस तरीके से निकालते हैं। आप चाहे तो नॉर्मल फॉर्मूला लगा सकते हो guys, opening stock plus purchases, और अगर सेल होती है तो सेल को माइनस करते हैं, बट सेल कौन सी, बुक वैल्यू वाली। ठीक है, सेल कौन सी माइनस होती है, बुक वैल्यू वाली, माइनस क्लोजिंग स्टॉक। अब ओपनिंग स्टॉक कितना था हमारे पास सामान का, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज, तो हम यहाँ लिख लेंगे purchases guys, purchases cash plus credit दोनों आएगा, तो कैश हमारे पास है वन लाख थर्टी की और क्रेडिट है टू लाख एटी की। सेल कितने की करिए गाइस आपने, थर्टी फाइव थाउजेंड बुक वैल्यू और क्लोजिंग स्टॉक इज जीरो। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, ये कितना आ रहा है हमारा, three lakh, three lakh one two three nine और एट और फोर लाख सेवेंटी थाउजेंड यहाँ का आ गया, और इसमें से थर्टी फाइव थाउजेंड लेस करने हैं हमने। So answer is four lakh thirty five thousand. So guys आपको कंज्यूम मटेरियल कितना दिखाना है अपने इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। सो अगर हम यहाँ पे income and expenditure account create करें तो हमारे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में कितना जाएगा टू कंज्यूम मटेरियल, कितना, फोर लाख थर्टी फाइव थाउजेंड। अब गाइज एक चीज़ और बताती हूँ कि जब भी बुक वैल्यू सेल दे रखी हो तो उसमें देखो जब भी आप सेल करते हो या तो प्रॉफिट पे करोगे या लॉस पे करोगे। यहाँ पर पैंतीस हज़ार की चीज़ हमने पंद्रह में बेची है तो इट मीन्स हमारा लॉस हो रहा है। थर्टी फाइव की चीज़ फिफ्टीन में बेचने पर कितने का लॉस हो रहा है, ट्वेंटी थाउजेंड का। तो वो हम एक्सपेंस साइड दिखाते हैं किससे, to loss on sale of sports material, कितने का है, ट्वेंटी थाउजेंड का।
और अगर यही प्रॉफिट हो रहा होता, थर्टी फाइव की चीज़ हमने फोर्टी में बेची होती, फोर्टी फाइव में, तो वो गेन हम इनकम साइड दिखाते, तो इसकी एडजस्टमेंट भी करी जाती है, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। सो इनकम एंड एक्सपेंडिचर का हमारा अमाउंट भी निकल गया और क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। सो कितना इजी क्वेश्चन था, यानी कि आप इजीली कितने मार्क्स ले सकते हो, थ्री मार्क्स सिर्फ दो मिनट के क्वेश्चन में। अभी तो मैंने पूरा समझा के कराया, अगर आप बिना मतलब अपने तरफ से करोगे पेपर में तो दो मिनट के अंदर आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो और थ्री मार्क्स आपको ऐसे ही मिल जाएंगे, क्योंकि इसमें कोई ज़्यादा हार्ड एडजस्टमेंट्स नहीं आती है। तो आप इसकी तैयारी बहुत अच्छे से गाइस कर सकते हो। नोट्स अवेलेबल है, नोट्स भी ले सकते हो मेरे से इंस्टाग्राम पर, ठीक है, एंड व्हाट्सएप पर भी। और अपने डाउट आप मेरे से इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब पर पूछ सकते हैं। Thank you.